जैहिन दोस्तों मेरा ना मेरा केश तो बर्निंग इशू इन एमोलेट डिस्पले काभी लोगों ने मुझसे इसके बारे में पूछा तो सब कुछ बताता हूँ उसके बाद आपने कभी सोचा यह जो एमोलेट डिस्पले वगारा वाले फोन आते हैं इसमें आपको लगती है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना आप तो वैसे तो मैंने पहले डिटेल में बताया हुआ लेकिन पूरा समझने के लिए थोड़ा सा पता हुना चाहिए आपको कि जो या एमोलेट डिस्पले वगारा होते हैं इसमें जो पिक्सल होते हैं ये खुद अपनी लाइट तप पर डियूस करते हैं जब जरूरत होती है और जब जरूरत नहीं होती तो ये शान्त रहते हैं चुटी पे रहते हैं कहने का मतलब इनको extra energy नहीं चाहिए होती है जैसे आपको black color show करना है तो वहाँ पर क्या होंगे pixel बंद हो जाते है इसलिए क्या होता है वहाँ पर pure black दिखाई देता है तो वहाँ पर pixel on ही नहीं होंगे बैटरी भी save होगी तो यह सारे reason होते है यानि कि IPS display में सारे pixel on रहते हैं चाहे आप छोटा सा भी काम कुछ display पर नहीं नहीं color बनाते है तो उसकी वाँसे हमें सारे दुनिया रंग बरेंगी दिखाई देती है फोन में तो यहाँ पर आप खुछ सोचो जो AMOLED या Super AMOLED display होती है अगर न सारे pixel जो होते है एक साथ on नहीं होते है मतलब जिसका काम होता है जो slide को produce करना होता है वो on रहते है बाकी off रहते है तो इनकी जो life होगी न वो भी तो अलग-अलग होगी न जिसका काम ज्यादा लिया जाएगा उसकी life कम हो जाएगी जो ज्यादा कम use होंगे उसकी life ज्यादा हो जाएगी जैसे यह Super AMOLED displays में आधी screen में मैं क्या कर रहा हूँ Black wallpaper लगा दे रहा हूँ आधी में तरीके से आप अंदाजा लगा लो जैसे आपका जो keypad वाले फोन आते थे लाल और जो हरे वाला बटन होता था उस पे हम लोग ज्यादा यूज करते थे वह विचारा घिच जाता था यानि कि हैर चीज की life है जैसे pop-up camera होता है smartphone में उसकी भी एक life होती कि इतनी बार ऊपन नीचे होगा उसके बाद क्या होगा खराब जोने के चांसिस बढ़ जाते हैं या कभी भी खराब हो सकता है तो कुछ ऐसा काम करता है तो ऐसा smartphone जिसमें AMOLED डिस्पले है सूपर AMOLED डिस्पले हो तो वहाँ पे कुछ एरिये कई बार ऐसे होते हैं जहां पे पिक्सल ज्याद कभी लाइट कोई ओन होगी बट जो नीचे का पोर्शन है नेविगेशन बटन्स है वहाँ पे आपकी लाइट कोंस्टेंट ओन रहती है इसका मतलब बाकी डिस्पले के कंपैरिशन में जो नेविगेशन बटन्स के जो आपे पिक्सल से वो ज्यादा यूज हो रहे हैं तो उनकी जो लाइफ है वो पहले खतम हो सकती है वो ऐसे भगवान के पास जल्दी जा सकते है ना क्योंकि उनको आप ज्यादा यूज कर रहे हो तो इसलिए इसको एमोलेट पिक्सल बर्निंग इसू बोल देते हैं कुछ लोग जबकि आग थोड़ी लगती उसके अंदर ना ट प्रॉबलम आई हो बट मैं आपको समझाता हूं कैसे जैसे मेरे पास यह वाल्पेपर है इसको मैं अपलाई कर रहा हूं क्लीन स्काई में कुछ बादल दिखाई दे रहोंगे तो इसको अपलाई करने के बाद यह धबबब दिखाई दे रहे हैं स्क्रीन पे एक्चुली त करता है कितने पिक्सल बर्न हुए कौन से पिक्सल बर्न हुए या फिर कुछ स्लेक्टिड वॉल पेपर से आप चेक कर सकते हैं जैसे समसंग अपने फोन में एक सुविधा देता है जाने के बाद कावी सारे ओप्शन दिखाई देंगे तो यहां पर रेड कलर रहा ग्रीन या ब्लू कलर इनको आप क्या कर सकते हो चेक कर सकते हो डिस्प्लेइपर कहीं दब्बे दिखाई दे रहे हैं कि एक जैसा दिखाई दे रहा है और यह प्रोसेस होने में बहुत टाइम लगता है डिपेंड करता है आप फोन कितना यूज कर रहे हैं किस सिच्वेशन में यूज कर रहे हैं तेंपरेचर कम जादा इन सब कंडिशन से इस पर इफेक्ट पड़ता है तो इसका जो इफेक्ट है वो देखने में काफी टाइम लगता बहुत सारे स्मार्टफोन तो से पहले खराब हो जाते हैं देखने को भी नहीं मिलता लेकिन यह होता है जो आपको पता होना चाहिए और यहीं यहाँ पर में रीजन है आल्वेज ओन डिस्पले का जो क्लोक है हमेशा ऊपर नीचे होता है जब भी आप लोग करते हैं तो उसकी पोजीशन सेम नहीं रहती क् फोन लोग करने के बाद घंटों तक काम करता है तो होगा क्या क्योंकि वो एक ही जगा पे आपके जो बार-बार पिक्सल वो ओन रहेंगे हमेशा तो उनकी जो लाइफ है वो कम हो जाएगी मतलब वहाँ पे पिक्सल बर्निंग इसू आपको देखने को मिल सकता है तो इसलि मुझे एक ची बताना अभी मुझे ऐसा लग रहा है कि जिनके फोन में IPS LCD डिस्पले है वो शायद अंदर ही अंदर खुश हो रहे होंगे कि AMOLED डिस्पले बेकार होता है ऐसे होता ना human nature है तो IPS में क्योंकि सारे पिक्सल की लाइट एक साथ जलती है तो जिस दिन उसकी हो सकती है काफी लोंग टाइम बाद तो हर डिस्पले का अपना फायदा नुकसान होता है AMOLED देखने में ज्यादा अच्छा लगता है IPS नेचुरल कलर की तरफ थोड़ा ज्यादा जाता है तो कुछ इस तरीके से फायदा नुकसान सबका है तो इसके लिए ज्यादा टेंश कर सकते हो कितनी देर के लिए यूज हो या फिर कुछ फोन में उप्शन देता है ना टैप करेंगे तब ही दिखाई देगा तो कुछ इस तरीके से इसका आप यूज कर सकते हैं और डार्क मोड को आपको यूज करना चीज़ से बैटरी बसती है आपके आखों पे भी जोर क वीडियो में